अपना यात्री नामने रखा था, तो उसका एक अर्थ था, इसलिए अपनी जीवन यात्रा में, विचारों की यात्रा में, कविता की यात्रा में, वो बड़े ही, इसलिए बड़े आप रत्याशीते जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, अनपेडिक्टबुल है नागाजू, अब कैसी रचना उनकी आज आएगी, हम नहीं जानते हैं, यही उनकी प्रतिफार के विश्यस्ता है। हमसान, संत, बिनोवा, पावए, दान, हर गंगे, हर गंगे, और हर गंगे की जो धुम थी वो लोग कंट पर बस गई थी। मुझे याद नहीं कि यह जो गंगा नहाने वाले या दान दच्छना देने वाले लोगों का गीत राजनीतिक रूप में इस्तेमाल किया जा सकता ह इतने जोरदार, असरदार तरीके से नागारजुन कर सकते थी। इतने वाले रिखिए, लोगरजुन नहां कि स् psychiat्षिए, लौफ मुझे बहा कि याद एक और this देने गातिकेना के अगवे जैके स्पेतिकमान आई लेकिन आए दिन बहार। नागार्जुन्यक राजिनितिक रूपतिया है और कबीर की तरह ही व्यंग का तो उस्ताद याद में है वही है जो किसी जमाने में नजीर अक्वराबादी की थे लोग उन्हें शायर मानने को तयार ही नहीं थे क्योंकि वो गजलगो शायर नहीं थे और तो और वे ककड़ी वाले के लिए कविता लिखते थे नजम कहते थे जमना में तैराकी हो रही हो उस पर नजम कह रहे हैं नागार्जुन ने भी ऐसी ही बिहर चीज़ों के बारे में जो आमतोर से कविता के विशही नहीं होते थे अब मसलन उन्होंने कविता कटहल पर लिखी है आह खूब बड़ा है कटहल आह क्या महमा कर रहा है कटहल आह चारो खाने चित पड़ा है कटहल एक बच्चे की तरह से कटहल के को देखकर जिस तरह से उचल-उचल करके बाबा कविता लिख रहे हैं और कह रहे हैं उनके भीतर इस बुढ़ापे में भी एक अंदर एक मासूम बच्चा बैठा हुआ है जन आंदोलनों की धड़कनों की कविता बनती होई एक तरह से भारती समाज के इतिहास की गवाही देती होई कविता और नागारजुन की कविता चुकी जन आंदोलनों को ध्यान में रखती है इसलिए उसका स्वरूप भी जन आंदोलनों की चिंता के अनुरूप ही बनता है बाबा ने अपनी एक कविता में कहा है कि जन कभी हूँ मैं साफ कहूँगा क्यों हक लाओं बल्कि मैं दोनों पंग्तियां रखना चाहूँगा कविता यो चलती है जनता मुझसे पूछ रही है क्या बतलाओं जन कभी हूँ मैं साफ कहूँगा क्यों हक लाओं जिन कवियों की राजनीतिक द्रिष्ट में दुविधा होती है उन्हीं की अभिव्यक्ति और कविता की कला में हकलाहट होती है बाबा के अहां जो घुमकडी से जीवन के अपार अनुभोप रात हुए हैं उनसे कविता के रूप रंग में विवित्ता आई है और इसलिए बाबा हिंदी के इन थोड़े से कवियों में हैं कि जिन्हों ने केवल भारती समाज के इतिहास नहीं बल्कि विश्व समाज के समकालीन इतिहास की घटनाओं पर भी कविताएं लिखी और ये बरावर अपने से बाहर जाने की जो प्रवर्टी नागार्जुन में दिखाई देती है वही प्रवर्टी उनको अपने से बाहर दूसरे व्यक्तियों में दिल्चस्पी पैदा करती है और अपने देश से बाहर दूसरे देशों की जनता में भी दिल्चस्पी पैद करते हैं। बहुत विश्वों पर लिखने वाले बहुत आदम पर लिखने वाले और भी कभी हैं। लेकिन नाजाज हम ऐने खास बात को मिलेगी कि विधा गांधी के प्रसुन्शाम भी कभी तो यह जह बंद्र की बिरोध लिखते जो पर्सपर के लिखने हैं बहुत बढ़े किसी पूर्व निर्धारित पूर्व प्रतिबद्धता से नहीं देखना विचारधारा को अपने आखें बंद करने की चीज ना बना लेना कोई आदमी बदल सकता है परिवर्तन उसमें होता है बदलाव होता है तो जब जिस समय नागार्जु कोई चीज कैसी लगी है कोई घ अब जब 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 उन्हें 38 पहले की है, तो हिमाले पर है, तो हिमाले मतलब यह है कि देरादू नहीं सान नहीं, उपर का, अचारह हजार फुट उपर का हिमाले है, उसका है, बहुत यगा कोर्स में देखी हुई, अमल धवल गिरी के शिखरों पर, बादर को घरते देखा है, छोटे छोटे मुती जैसे, उसके क्या है, बादर को घरते देखा, उसके रंगे मूद रहा हुई, गुलावी चूणियां ये कविता लगभावे, तीस सार पहले दिखे गई थी, तीस सार पहले मध्य प्रिदेश में हम यात्त्रा कर रहे थी, वो ऐसा था, कि यहां से चले, दो चार निरू करते, तो वो प्राइबेट बस से मत्तब है कि ये गुलावी चूणियां, और नंदी कलाईयों अप्छू थी, तो तब साथ-ाथ साल की बच्छी है, उसी मान मर गई है, तो वो अपनी मा के याद में, वो चूणियां अपने, अपने पापा के सामने चांग देती है, गौन हर जगह आपने भी देखा, पाहर उपर भी उतराखन में और ये बिहार को देखें, गौन उजार हो गया है, उजार हो गया है, जीविका नहीं है, जिनके बास जमीन है, जिनके बास जमीन है, वो खेती मंदगा करते हैं, यह मंदग करते हैं यह सिचाई का इंतिजाम नहीं है, तो खादी जमीन जो है, मैदूर भागा जा रहा है पच्छिम गौण गौण का जो मैदूर भाग है, वो पच्छिम साय जाया है, हावडा जा रहा है, बंबई जा रहा है, आएकर दिन्दी में जा रहा है, तो इसलिए गौण में कोई रस नहीं रहा है, जिसका मुझाई सहती है, तो गौण में साधी ब्याह में लोग आते हैं, खर्चा करके दुचा दिन जा रहा है, जो पसंद नहीं करते हैं, जो आएं बहार से, छीजों को महगी बना कर चले जाएं, अगार बढ़ा हो कि टो कहलती नहीं, अगार ये पढ़ा है, तो हम राएं गुदामी कर पारत, एक राएं जो थेवाब तुबाग इंतियाम इतिया जे जे लिएं, तो हम बंद जाएं, जो घूमि परेशीं, अःजों का चैटर नगर में चैटर प्रेम का लाएं एक कहाबत है, जो साथे साथे गईया चराये, किसना हो गए गुषेयां, वही कहाबत हमको हो रहा है, हम यही रह गए, ओ घूम करके समूचा देश बिदेश समूचा नाम कर लिया, इसके तो बहुत आपार आनन्द होता है, यह अपनी माँके पहले अउलाज थे और उसके बाद कुछ होगा नहीं, तो होता है हमारे जहातों में ऐसा कहा है कि ठगने के लिए आये हैं ये ये ठगने के लिए आये हैं उस दुनिया में हम लोगों को और साइज जिये कि नहीं जिये इसलिए इनका नाम ठगन रख दिया थकन वने ठगने वाला साइज यही कारण है कि इनका नाम ठगन बचपन कर एसे उग्री जी का नम पेचन था एगा टो हम जोग उटे जाने के जे जिये प्षान थे कि आप बता रहे थे कि आपके पिता जी क्या कुछ करते हैं पंडित थे कर दो फाले खेखे थे एविद्वान के आट उच्छ सेब्टी एप अशाँ कि एट ए रिए गर्ट एट दो गर्ट परोर्म काते हैं कि आचान आगम के लड़ता किसा इसाट बोला ए अच्छा वाबा, मैं ये कह रहे थी, कि जैसे अकेले रहते हैं आप, आज कल, तो आपको, मतलब क्या सोच के होंगे आप, कैसा लगता होगा आपको, मन कैसा रहता है, सोने का पर, बस सोने का? एक जगह है, रहना हमको बोडियत लगती, धन लगता सजा है, कई बात होती, एक जगह ने, अलग-अलग बल के, अलग-अलग एज ग्रूप के लोगों के बीच मे रहना, उनसे मिलना, उनसे बाचिक हैं, एक जगह है, करकता की बात है, को दूकान पर दो दूर्जमान के, एक पान रहते हैं, वो जो है गहस्थ है, बुरापा जो अश भोडवरी सजा है, हम जगह पान खाया, तो कहां हिस funds आपको बुड़ा दगा होगा, तुम्हारा ये जे स्टेश्मेंट है उपहुत दी है, बुड़ापा सब के जिए बुड़ापा काटे नहीं करता है, यह नहीं मानता हूं, बुड़ापा अगर उसको बुड़ापा को गुजारने की तजबीर आपके पास हो, तो अपने ही आए भगवान करते रहें तो तो कल मरू तो आजी अभी मर्जाओं। हम स्री रंका गये 37 में, वहां वो बुड़िश मनस्ती थी, बुड़िश मनस्ती, वहां कहा कि आपको अपने जिए नाम सुरिए, हमें सुचासु कि नाम तो बहुत है, तो मैंका ये लागादू तो इत्यास के प्रूज है, तो इनके कई काम अधूरे हैं, उनको मैं पूरा करूँगा, इसी दिए ये नाम रखा, जिनके जीवन का हम पर बहुत असर पड़ा है, उसे महापंडित राहु जांक्रिचाई, तो उनको ने ये कहा कि, उन्होंने ये प्लान बगाया है, कि इनको स्री रंका से आकर के, तिबध में जाना है दो साथ, कि हमको इस बीस्भी में ये हो गया, कि किसानों के यहता, स्कामी सहाजान से चुणी, उनसे कत्यर कार गुए, उननों कहारा है राहुत लिए उनको भटका रहा है, वो मुर्दों कि फोद में लगा रहा दाता है, पुरात ओ तिमाने मुर्दों कि खोड़ी, तो जिंद आ य तिके देखिंग हो ने परोदे की फ़सीर बेतरन MSP हम को बाहर से लोग पूछते हैं कि कृता को अब बेकार जा करते है नंत्छा कोई समक्या द हम पर देख चैसे कोई काम चैसेक काम नी करती है मैं तब आप क्या धरे मैं प्रहाई ऑरे नि जन काम पिता budget ऐने करें और मंच तो उसका मतब मंचन होगा तो ये बिधा आ गई नाटी बिधा आ गई और उसमें कोई जरूई नहीं है कभी खुद ही पर है जिसका गला अच्छा हो जिसका आवाज अच्छी हो उस तो नोट कर दें कि भाई अम पना कर जा को इस तरह से पढ़ना है तो मोप्योटर ह कर दो मोपymphी South इमल खो घरूब कर दें कि अ New ключ है मोप्या आवाज़ ये जा कर दो च सिर्फ़ कर परेंगें।